नमस्कार दोस्तों, welcome back to civilscircus। इस वीडियो में हम ECONOMY450 के क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं। यदि आपने हमारा जो पिछले वाले वीडियोस कवर कर रखे हैं तो भी अच्छी बात है, नहीं कर रखे तो भी कोई बात नहीं है, you can cover it, या फिर हम इसमें कवर करेंगे ही 450 वाले तो ठीक है। ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं, 50-60 क्वेश्चन में चेंजेस हुआ है। तो सबसे पहले एक thanks तो बनता है विवेक सिंह सर के लिए इतने अच्छे क्वेश्चन बनाने के लिए, ठीक है। Let us start. पहला क्वेश्चन है वो जीडीपी से रिलेटेड है। Consider the following statement regarding the GDP. तो आप लोगों को क्या करना है, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। इसके लिए मैं टाइम भी दे रहा हूं आपको। Please attempt this question, I want you to attempt it. Attempt करें और अपना आंसर सोच के रखें। होप सभी ने अटेम्प्ट कर लिया होगा क्वेश्चन। तो बिना अटेम्प्ट किए आप लोग नहीं सीखोगे क्या गलती हो रही है आपसे इस क्वेश्चन में। काफी अच्छा क्वेश्चन है ये।
तो नाउ डिस्कस करते हैं। पहला स्टेटमेंट जीडीपी। जैसे कि आप सभी जानते हैं जीडीपी क्या होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। तो it is final value of goods and services produced within a domestic territory in a year. जो ग्रॉस डोमेस्टिक आउटपुट होता है उसको हम जीडीपी बोलते हैं, ठीक है। इंडिया में कौन कैलकुलेट करता है? एनएसओ कैलकुलेट करता है। तो पहला स्टेटमेंट है it is sum total of domestic final consumption and investment expenditure plus net of export and import. तो GDP is sum total of domestic final consumption and investment plus export, net export and import. दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं हम, it is sum total of final, इसमें क्या बात करिए, final domestic consumption and investment plus export. तो इसमें और इसमें क्या फर्क है, इंपोर्ट का फर्क है, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट में। Third is it is sum total of final consumption and investment expenditure plus net export and import. तो इसमें हम क्या देख रहे हैं, यहां पे sum total of final consumption देख रहे हैं, इररेस्पेक्टिव ऑफ वो डोमेस्टिक है या नहीं है, ठीक है। तो सेकंड और फर्स्ट स्टेटमेंट में हम डोमेस्टिक कंजम्पशन के बारे में बात कर रहे हैं, थर्ड स्टेटमेंट में हम फाइनल कंजम्पशन के बारे में बात कर रहे हैं, that can be domestically produced और इंपोर्टेड, ठीक। फोर्थ स्टेटमेंट है it is sum total of final consumption, final consumption, ठीक है, डोमेस्टिक हो जरूरी नहीं है, and investment expenditure plus export, ठीक है। तो आप लोगों ने जो भी आंसर दिया है वो सोच के रखा होगा। अब हम इसको डिस्कस कर लेते हैं दोबारा से, ठीक है। पेन किधर गया, ठीक है, हाँ तो GDP is equal to output, domestic output के बराबर होता है। Domestic output can be final goods and services जो कि एक इकोनॉमी में प्रोड्यूस हुई है, ठीक। These are the final goods and services produced in economy. ये जो गुड्स प्रोड्यूस हुए हैं, सर्विस प्रोड्यूस हुए हैं, उनको कौन कंज्यूम करता है? उनको हाउस होल्ड कंज्यूम कर सकता है, household, private sector, government consume कर सकती है, या फिर जो बच गया उसको क्या है, एक्सपोर्ट भी किया जा सकता है, तो फॉरेन नेशनल भी इसको कंज्यूम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में हम कुछ सामान बना रहे हैं, ठीक है, तो इंडिया की जीडीपी कैलकुलेट कर रहे हैं, तो इंडिया का जो फाइनल गुड्स इंडिया के अंदर बनाए गए हैं तो उसको हाउस होल्ड सेक्टर कंज्यूम कर सकता है, प्राइवेट सेक्टर कंज्यूम कर सकता है, गवर्नमेंट कंज्यूम कर सकती है और एक्सपेंड उसको एक्सपोर्ट भी किया जा सकता है, ठीक है। तो जो टोटल आउटपुट होगा हमारा डोमेस्टिक आउटपुट, उसको हम क्या लिख सकते हैं? तो हाउस होल्ड सेक्टर के द्वारा कितना कंजम्पशन हो रहा है, सी मान लेते हैं कितना छोटा स्मॉल सी है, कितना कंजम्पशन हो रहा है, ठीक है, हाउस होल्ड सेक्टर के द्वारा, प्लस प्राइवेट सेक्टर के द्वारा कितना हो रहा है, आई से रिप्रेजेंट करता हूं मैं इसको, गवर्नमेंट सेक्टर के द्वारा जी से रिप्रेजेंट करता हूं और एक्सपोर्ट है उसको एक्स से रिप्रेजेंट करता हूं। तो ये टोटल क्या है, ये आउटपुट बता रहा है मेरे को, ठीक है। C plus small C plus small I plus small G plus small X है, वो क्या बता रहा है, टोटल जो हमारा डोमेस्टिकली कितना प्रोड्यूस हुआ है आउटपुट वो बता रहा है, वही जीडीपी के बराबर होगा, ठीक है। यदि इंडिया की टेरिटरी में जितना सामान बनाया गया है उसी को तो हम निकाल रहे हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में कितना हम आउटपुट बना रहे हैं, ठीक है। तो अब हम इस क्या है, इसमें हम क्या है, ओनली एक्सपोर्ट ऐड कर रहे हैं ना, इंपोर्ट इंक्लूड नहीं करेंगे, इंपोर्ट नहीं इंक्लूड कर रहे हैं इस फॉर्मूले में। तो फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट इसी फॉर्मूले के हिसाब से देखें तो अरे यार क्या हो रहा है, एक मिनट, इरेजर कहाँ पे है इसका, ठीक है। तो इस फॉर्मूले के हिसाब से C plus I plus G small G plus X के हिसाब से ये हमारा पहला स्टेटमेंट देखते हैं। It is sum total of domestic final consumption. Domestic final consumption किस, किसके द्वारा हो रहा है, हाउस होल्ड सेक्टर के द्वारा या फिर प्राइवेट सेक्टर के द्वारा भी हो सकता है, गवर्नमेंट के द्वारा भी हो सकता है। तो it is showing the final consumption को शो कर रहा है। And investment expenditure, investment expenditure भी शो कर रहा है, plus net of export and import. तो इसमें हम इंपोर्ट इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, क्या इंक्लूड कर रहे हैं, एक्सपोर्ट ओनली। तो ये हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। Second is it is sum total of.
सेकंड स्टेटमेंट क्या कहता है, it is sum total of total final domestic consumption, जो हमारा टोटल फाइनल डोमेस्टिक कंजम्पशन हो रहा है, एंड इन्वेस्टमेंट, कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है जिसके द्वारा जो डोमेस्टिक गुड्स प्रोड्यूस हुए हैं, एक्सपेंडिचर प्लस एक्सपोर्ट, तो एक्सपोर्ट इसमें ओनली इंक्लूड किया गया है, तो ये हमारा इसको बता रहा है इस फॉर्मूले के कोरस्पॉन्डिंग है, तो ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो सेकंड इज करेक्ट है। तो it is sum total of GDP is sum total of final domestic consumption and investment expenditure plus export, ठीक है। Third statement is it is sum total of final consumption. तो अभी हम इसमें बात कर रहे हैं इंपोर्ट के बारे में। फाइनल कंजम्पशन में क्या होता है, इंपोर्ट प्लस एक्सपोर्ट दोनों इंक्लूड होते हैं, ठीक है। तो हाउस होल्ड सेक्टर के द्वारा कितना कंज्यूम हो रहा है, हाउस होल्ड सेक्टर मान लेते हैं टोटल उसका कंजम्पशन सी हो रहा है, कैपिटल सी है, ठीक है, जिसमें से स्मॉल सी क्या है, वो भारत के अंदर बनी चीजों को कंज्यूम कर रहा है, ठीक, ठीक है, प्लस मान लेते हैं सीएम उसने इंपोर्ट किया, ठीक है, हाउस होल्ड सेक्टर के द्वारा सी स्मॉल सी भारत की चीजें, भारत में बनी चीजों को उसने कंज्यूम किया, भारत प्लस स्मॉल सीएम, ठीक है, is equal to capital C, it, it is the total consumption by the household sector, capital C the total consumption, ठीक है। तो जो बना है स्मॉल सी प्लस इंपोर्ट से, ठीक है। अब इस स्मॉल सी को क्या लिख सकता हूं मैं, कैपिटल सी माइनस सी एम, तो दिस स्मॉल सी जो कि भारत में बनी चीजें कंज्यूम की गई थी हाउस होल्ड सेक्टर के द्वारा, that is equal to small C is equal to capital C minus capital C minus C M, जो जितनी चीजें इंपोर्ट हुई है, प्लस उसी तरह से सबके लिए एप्लीकेबल होगा, प्राइवेट सेक्टर के लिए भी एप्लीकेबल होगा, तो इसको लिखेंगे capital I minus small I M plus G वाला गवर्नमेंट सेक्टर का capital G minus G M plus X को क्या लिखेंगे, एक्स ही आएगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से फिर इन तीनों को अलग-अलग कर देंगे तो आपका फॉर्मूला क्या आ जाएगा, capital C plus I plus G, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं capital C plus I plus G capital G plus X minus में, माइनस में ये जो तीनों चीजें हैं सी एम आई एम और जी एम आ जाएगी, C M plus G M plus I M, ठीक है। यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा कितना इंपोर्ट हुआ, प्राइवेट सेक्टर के द्वारा कितना इंपोर्ट हुआ और जो हाउस होल्ड सेक्टर है उनके द्वारा कितना इंपोर्ट हुआ, ये तीनों इसमें इंक्लूड होगी। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, ये नेट इंपोर्ट को बता रहा है, X minus this is net export को बताएगा, ठीक है। तो कैपिटल एक्स माइनस आई हम इसको लिख सकते हैं एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। तो जो हमारा नॉर्मल जो जीडीपी का फॉर्मूला क्या होता है, नॉर्मल जीडीपी का फॉर्मूला हम जो याद रखते हैं वो क्या होता है? Capital C plus I plus capital G plus net export, ये होता है नेट एक्सपोर्ट, ठीक है। उस फार्मूले के हिसाब से ये statement third and fourth question आपको अटेम्प्ट करना है। तो थर्ड स्टेटमेंट क्या कहता है, क्या हो रहा है, नहीं रहा मेरे को एक तो। ठीक है, तो third is it is sum total of final consumption and investment expenditure plus net of export and import, this is correct है। And fourth statement is it is sum total of final consumption and investment expenditure plus export, export and import भी इसमें इंक्लूड करेंगे ना नेट, तो ये गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर है 2 and 3, B for Bombay is correct है। तो GDP is sum of final value of goods and services produced in the economy, and this final product is purchased by the household sector, private sector and government sector and outsider, ठीक है, which can be written as small c plus I plus g plus x, जो हमने देखा है ऐसे लिख सकते हैं हम, where c is the expenditure by the household sector on the domestically produced consumption good and small i is the expenditure by the private sector on domestically produced investment or capital goods and G is final goods में क्या आते हैं, फाइनल गुड्स में दोनों ही आते हैं, consumption good as well as capital good. Capital good में जो इन्वेस्टमेंट होगा उसी को क्या है, इन्वेस्टमेंट माना जाता है, ठीक है। The small g is the expenditure by the government sector on the domestically produced investment good and X is the expenditure by the outsider, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को हमने फिर ऐसे लिखने की कोशिश की, इसको हम क्या है ऐसे लिख सकते हैं, C is equal to small c is equal to capital C minus C M plus I is equal to I minus I M plus G minus G M, ऐसे लिखा, ठीक है। Where capital C is the expenditure by the household sector on the domestic and imported both the goods and CM is the expenditure by the household sector on the imported good. तो C minus CM is equal to this, तो इस सारे को अरेंज करोगे तो ये फॉर्मूला फिर आपको पास डिराइव हो जाएगा, C plus I plus G plus X minus this, ठीक है। तो यही फॉर्मूला हम याद रखते हैं, दिस इसको ऐसे ही लिखते हैं, C plus I plus G plus X minus M and where M is the total import, ठीक है। तो ये एक्सपेंडिचर मेथड से कैसे जीडीपी कैलकुलेट करते हैं उस पर ये क्वेश्चन बनाया गया था एंड उसका डेरिवेशन दिया है फॉर्मूले का। होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Next is if India is experiencing economic growth then which of the following statement must hold true. Attempt कीजिए प्लीज।
इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है मतलब जीडीपी इंक्रीज हो रहा है, यानी कि आउटपुट इंक्रीज हो रहा है। If India is experiencing economic growth then which of the following statement must hold true, must hold true बताना है आपको। तो रियल जीडीपी इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है तो रियल जीडीपी तो इंक्रीज होगी होगी, ठीक है, तभी तो उसको बोलेंगे हम। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज बिल्कुल करेक्ट है। Second is nominal GDP will increase. Third option is rate of growth of real GDP will increase. Economic growth हो रहा है, मान लेते हैं आज आठ परसेंट इंक्रीज हो रही थी जीडीपी, कल छह परसेंट इंक्रीज हो, मान लेते हैं दो हज़ार इक्कीस में जीडीपी ग्रोथ रेट हमारी आठ परसेंट थी और दो हज़ार बाईस में वो घट के कितनी हो गई है, छह परसेंट हो गई है, तब भी क्या इकोनॉमिक ग्रोथ हो ही रही है। जरूरी नहीं है कि rate of growth of real GDP वो इंक्रीज हो, तो दिस इज इनकरेक्ट, तो थर्ड इनकरेक्ट हो जाएगा। Fourth is increase in employment generation, तो आउटपुट बढ़ाना है ना, जीडीपी क्या होती है, आउटपुट होता है, तो output can be increase by machine, ठीक है, एआई के द्वारा इंक्रीज होगा तो जरूरी नहीं है कि वो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का काम करे, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। Second is nominal GDP will increase, तो रियल जीडीपी क्या होता है, real GDP is equal to nominal GDP plus minus inflation होता है। अब मान लेते हैं कि जीडीपी आठ से इंक्रीज हो और ये नौ से हो और इन्फ्लेशन क्या है उससे ज्यादा इंक्रीज हो जाए, तीन से हो, इन्फ्लेशन क्या है माइनस थ्री में हो जाए, ठीक है, अब ये कितना हो जाएगा, रियल जीडीपी कितनी आ जाएगी, नौ और तीन छह हो जाएगी ना, फिर ये छह हो जाएगी, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि नॉमिनल जीडीपी इंक्रीज हो, ये जरूरी नहीं है, मस्ट होल्ड ट्रू नहीं है, तो नॉमिनल जीडीपी घट भी सकती है यदि आपका इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा इसका आपका one only correct, A for Agra, ये आप पढ़ सकते हो। Next is if a country is experiencing recession which of the following must hold true, तो मस्ट बी ट्रू बताना है, अटेम्प्ट कीजिए प्लीज। यदि रिसेशन में जा रहा है तो जीडीपी क्या है, नेगेटिव होगी, तो डिक्रीज इन रियल जीडीपी होगा। यदि आप रिसेशन में जा रहे हो तो आपकी जीडीपी है वो डिक्लाइन होगी। तो ए इसका आंसर है ए फॉर आगरा।
When the real GDP decreases और change in the real GDP is negative then it is the case of recession होता है, ठीक है। बाकी ये नीचे वाला हमने देख ही चुके हैं। Next is national income of a country is equal to which of the following. National income है कंट्री की, वो किसके बराबर होती है? National income of a country is equal to NNP at market price, net national product at market price. तो बी फॉर बॉम्बे इसका आंसर होगा। National income and net national income एक ही बात होती है, they are the same term. National income is equal to net national income is equal to net national product के बराबर होती है at market price, that is equal to GNP minus depreciation. NNP किसके बराबर होती है? NNP net national product is equal to GNP gross national product minus depreciation. तो ग्रॉस में से आप डेप्रिसिएशन निकाल दोगे तो आपको क्या है, नेट मिल जाता है, ठीक है। तो NNP at market price is equal to GNP minus depreciation. And अभी इसका एनएसओ यूज करता है एट मार्केट प्राइस वाला। तो national income is equal to, याद रखना है कि ये नेट नेशनल इनकम के बराबर होता है, that is equal to GNP minus depreciation at market price, ठीक है। Which of the following statement are true regarding gross national income? तो अभी तो हमने देखा है GNI is equal to national income क्या होती है, net national product at market price, ठीक है। तो which of the following statement are true बताना है आपको, अटेम्प्ट कीजिए। Gross national income is the income, पहला स्टेटमेंट है it is the income earned by the country's resident. तो रेजिडेंट के द्वारा इनकम होगी, ठीक है, ये सही लग रहा है, ठीक है। It is the income earned by the country's resident and non resident both, ये इसके द्वारा नॉन रेजिडेंट की क्यों काउंट करेंगे हम नेशनल इनकम में, नॉन रेजिडेंट की नहीं करेंगे। Third is it is calculated at market price by the NSO, this is correct है, मार्केट प्राइस पे हमने अभी देखा है। It is equal to GDP plus export minus import, तो GDP plus export minus import कर रहे हो तो ये तो ट्रेड बैलेंस के बारे में बता रहा है, तो ऐसा कुछ ऐसा है नहीं, तो ये भी क्या है, गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, one only, one and third, one and third, तो इसका आंसर हो जाएगा ए फॉर आगरा।
Next, GNI is the gross national income is the income earned by the Indian resident only whether in India or abroad. And Indian resident कब माना जाता है? जो 182 डेज के लिए इंडिया में रह रहा हो तो उसको इंडियन रेजिडेंट कहा जाता है, ठीक है। If Indian has gone abroad for less than 6 month और 182 डेज से आ, कम गया है तो भी उसकी इनकम है वो इंडिया के, वो still he will be consider as Indian resident उसको माना जाएगा। एंड ग्रॉस नेशनल इनकम है, it does not include the income earned by the NRIs के जो इनकम है उसको इंक्लूड नहीं की जाती है। And it is equals to the GDP plus net factor income from abroad. And net factor income from abroad is the income earned by the factor of production के द्वारा जो इनकम अर्न की गई है वो होती है, ठीक है। तो GNI is equal to GNP that is equal to GDP plus net factor income from abroad, ठीक है। तो यहाँ पे फोर्थ स्टेटमेंट में यहाँ पे वो दिया था नेट ट्रेड, नेट इंपोर्ट दिया गया था, नेट एक्सपोर्ट कह सकते हो या नेट इंपोर्ट कह सकते हो, ठीक है। तो याद रखना है कि GNP is equal to GNI is equal to GDP plus net factor income from abroad, इसको नोट कर सकते हैं आप, ठीक। Next is consider the following statement, attempt कीजिए प्लीज। पहला है production tax and production product tax and production tax both are included as a part of GDP calculation. Second statement is net factor income from abroad is equivalent to the net export and import. ये तो हम अभी देखे हैं कि net factor income from abroad है, it is the income from the factor of production, ठीक है, it is not equal to export and import के बराबर नहीं होती है, तो this is wrong. And first is production tax and product tax है, दोनों इंक्लूड किए जाते हैं जीडीपी कैलकुलेशन में, this is correct है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा A for Agra. GDP calculation methodology 2015 में चेंज की गई थी। And GVA at basic price क्या होता है? GVA at basic price is equal to GVA at factory cost, factor cost plus production tax minus production subsidy के बराबर होता है जीवीए एट बेसिक प्राइस, ठीक है। And GVA at basic price का यूज करते हुए हम क्या है जीडीपी निकालेंगे। तो जीडीपी एट मार्केट प्राइस क्या होती है? GVA at basic price plus product taxes minus product subsidy, ठीक है। जीवीए एट बेसिक प्राइस आपको याद रखना है कि यहाँ पे प्रोडक्शन टैक्स है और और प्रोडक्शन सब्सिडी है, तो GVA at basic price is equal to GVA at factory cost plus net क्या है, नेट प्रोडक्शन टैक्स कह सकते हैं हम। और उसी तरह से क्या है, GDP at market price is equal to GVA at basic price plus net क्या है, प्रोडक्ट टैक्स आ रहा है, ठीक है, नेट प्रोडक्ट टैक्स। दोनों में डिफरेंस क्या है, तो प्रोडक्शन के लिए जो टैक्स, प्रोडक्शन के लिए जो इंसेंटिव दिए जाते हैं या फिर प्रोडक्शन पे टैक्स लगाया जाता है वो क्या है, उसको प्रोडक्शन टैक्स कहा जाता है या सब्सिडी कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल लैंड रेवेन्यू है, it is a kind of production tax है। यदि आप एक दुकान किराए पे लेते हो और उसका आप क्या है फैक्ट्री या फिर दुकान किराए पे लेते हो और उस पर आपको क्या है हर महीने रेंट देना पड़ेगा, तो वो आपका क्या है प्रोडक्शन टैक्स है, ठीक है। वो डिपेंड नहीं करेगा कि उसमें आप उस फैक्ट्री में बैठ के आप आ, कुछ भी करो सो, या फिर उसमें आप आउटपुट मूवी देखो या फिर उसमें आप क्या करो कुछ करो, ठीक है, इकोनॉमिक गुड प्रोड्यूस करो, कैपिटल, तो उसमें डिपेंड नहीं करता है, आपको रेंट लैंड रेवेन्यू देना पड़ेगा, ठीक है। उसी तरह से रेलवे सब्सिडी है वो प्रोडक्शन सब्सिडी का एग्जाम्पल है, ठीक है। Production tax and production subsidy है वो वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन पे डिपेंड नहीं करती है, जबकि प्रोडक्ट टैक्स है वो डिपेंड करता है, ठीक है। एंड इस फॉर्मूले में जीडीपी, ये दोनों फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो GDP at market price is equal to GVA at basic price, इसमें आप ये ये डाल दोगे GVA at GVA at basic price की वैल्यू डाल दोगे तो GVA at factor cost plus net production tax plus net product tax आ जाएगा, तो वो किसके बराबर होगा जीडीपी एट मार्केट प्राइस। तो आपको पहला स्टेटमेंट आ जाएगा, तो GDP is equal to GVA plus में क्या GVA at factor cost plus product taxes plus net production taxes, वो सारा इसके बराबर हो जाएगा जीडीपी में। तो जीडीपी में दोनों ही इंक्लूड किया जाता है, production tax as well as product taxes, ठीक है। Goods and service produced in India and sold outside the country, that is the foreigner, is referred to as export, ठीक है। But the net factor income from the abroad is the income earned by the four factor of production from the abroad. In case of net factor income from abroad, the production happens in abroad, but in case of export, the production happens in the domestic country. तो एक्सपोर्ट में हमारा जो प्रोडक्शन हो रहा है वो हमारे देश में हो रहा है, और जो net factor income from abroad से जो इनकम हो रही है वहाँ पे दूसरे देश में हमारा जो लेबर काम कर रहा है उसके द्वारा जो अर्न की गई इनकम है वो है, ठीक है। Next is welfare of a people of a country is best represented by which of the following parameter. Welfare बताना है, लोगों का वेलफेयर बताना है, ठीक है। तो लोगों का वेलफेयर इसमें अटेम्प्ट कीजिए। पहला है ऑप्शन है per capita national income at constant price, B is per capita national income at current price, and C is per capita GDP at constant price, and D is per capita GDP at current price. तो जीडीपी तो हम इसे लोगों का वेलफेयर के लिए जीडीपी हम यूज नहीं करेंगे, तो लोगों के वेलफेयर के लिए हम क्या यूज करेंगे, लोगों के पास कितनी इनकम है, ठीक है, और वो इनकम क्या है, स्टेबल है या नहीं। तो पर कैपिटा इसमें क्या है, वेलफेयर है, इसका जो मेजर करेगा पर कैपिटा दोनों में क्या है, पर कैपिटा नेशनल इनकम के बारे में बताया है। एक बोला है कांस्टेंट प्राइस पे, एक बोला है करंट प्राइस पे। तो करंट प्राइस पे लोगों का वेलफेयर है तो वो <coughs> करंट प्राइस पे रिफ्लेक्ट नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ता रहता है, कभी दाल के भाव बढ़ जाते हैं, कभी ऑयल का भाव बढ़ जाता है, तो ये शो नहीं करेगा। नेट नेशनल इनकम है वो बढ़ जाती है इन्फ्लेशन के कारण, ठीक है। तो ये जो बेटर बेस्ट इंडिकेटर है वो it is per capita national income at constant price पे हम इसको देखते हैं, ठीक है। तो ए फॉर आगरा इसका आंसर है।
You can read about it, ठीक है। Next is there is a Chinese company doing business in India, the profit made by the company will be part of. Chinese company काम कर रही है इंडिया में और उसका जो प्रॉफिट है वो किसका पार्ट होगा? चाइनीज कंपनी भारत में काम कर रही है। हमने जीडीपी में क्या देखा था? क्या देखा था? जीडीपी इज जो हमारे देश की डोमेस्टिक टेरिटरी है उसके अंदर कितना final goods and services produce किया जा रहा है, इरिस्पेक्टिव ऑफ कौन उसको प्रोड्यूस कर रहा है, चाइनीज प्रोड्यूस कर रहे हैं, बांग्लादेशी प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये इसमें मैटर नहीं करता है, ठीक है। तो वो हमारे देश के डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर जो प्रोड्यूस किया जा रहा है वो काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो इंडिया की जीडीपी में काउंट होगा, ठीक है। एक दूसरा कंसेप्ट होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट का। ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के अंदर हम क्या करते हैं, उसमें हम जो वैल्यू प्रोड्यूस करते हैं उसमें हम क्या काउंट करते हैं, इसमें डोमेस्टिक टेरिटरी के रेस्पेक्ट में काउंट करते हैं। उसमें कितना, उसमें ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के अंदर क्या है, जो लोग हैं, नेशनलिस्ट लोग हैं, यानी कि रेजिडेंट हैं, उनका कितना वो प्रोडक्ट प्रोडक्शन कर रहे हैं, कितना आउटपुट निकाल रही हैं, उसको इंक्लूड करते हैं जीएनपी के अंदर, ठीक है। तो GNP is with respect to the citizens, ठीक है, इरेस्पेक्टिव ऑफ कहीं पे रह रहे हो रेजिडेंट्स, तो GNP is with respect to the residents and irrespective of कहीं पे रह रहे हो। तो ये चाइना की भी जीएनपी में काउंट होता है और इंडिया की जीडीपी में काउंट होगा, ठीक है। चाइनीज कंपनी जो भी प्रॉफिट कमाएगी यहां से, तो इसका आंसर हो जाएगा सी फॉर कलकत्ता। ये आप इसको पढ़ सकते हो। Next is consider the following statement regarding the gross national income और जीएनपी। ग्रॉस नेशनल इनकम और जीएनपी हमने देख चुके हैं अभी। तो पहला स्टेटमेंट है, अटेम्प्ट कीजिए please. It include production taxes. Second is it include transfer payment from rest of the world. तो जीएनपी हमने देखा था, जीएनपी क्या होता है? GNP is equal to GDP plus net factor income from abroad, ठीक है। तो net factor income from abroad के अंदर जो ट्रांसफर पेमेंट होती है वो काउंट नहीं होती है, जो फ्री की पेमेंट होती है वो काउंट नहीं होती है। It is net factor income from abroad is the income earned, तो it is the income earned by the factor of production, जो कि क्या हो सकते हैं, लैंड हो सकता है, लेबर हो सकता है, कैपिटल हो सकती है, उनके द्वारा जो इनकम अर्न की गई है वो इसमें काउंट होती है, नॉट द ट्रांसफर पेमेंट। तो ये गलत है। एंड इसमें क्या है, जीडीपी में प्रोडक्शन टैक्स इंक्लूड करते हैं, यस इसमें हम इंक्लूड करेंगे, ठीक है। जीडीपी में हम इंक्लूड करते हैं तो इसमें भी जीएनपी में भी इंक्लूड करेंगे। ए फॉर आगरा इसका आंसर है। तो GV at basic price is equal to GV at factory cost plus production tax minus production subsidy. GDP is equal to GV at basic price plus net product taxes, ठीक है। तो G, GNP is equal to GDP plus net factor income from abroad.
So GNP include the production taxes, ये हम देख ही चुके हैं। नेक्स्ट इसमें कंसेप्ट दिया हुआ है, जो ट्रांसफर जो पेमेंट है फिर हम किसमें इंक्लूड करेंगे। इसमें एक नया कंसेप्ट दिया है, ग्रॉस नेशनल डिस्पोजेबल इनकम के बारे में बात है, ठीक है। ग्रॉस नेशनल जो ट्रांसफर इनकम है वो हम काउंट करेंगे ग्रॉस नेशनल डिस्पोजेबल इनकम में काउंट करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल कोई भी, अ, डोनेशन देता है भारत को, तो वो भारत के अंदर, अ, किसी डोनेशन कर रहा है या फिर किसी भी एनजीओ वगैरह चला रहे हैं, ठीक है, तो उसमें वो इनकम काउंट हो रही है, उसके कारण फिर हमारा क्या है आउटपुट तो बढ़ रहा है, तो जिसके कारण फिर उसको हमें इंक्लूड करने के लिए हम एक नया कंसेप्ट बनाए हैं ग्रॉस नेशनल डिस्पोजेबल इनकम, तो उसमें इसको काउंट किया जाता है। Gross national disposable income is equal to gross national income के बराबर होता है plus net transfer from abroad इसमें इंक्लूड किया जाता है। तो ये फार्मूला आप याद रखें, ठीक है, नोट कर सकते हैं इसको, मैं इसको सही कर देता हूँ एक मिनट, ठीक है, ये फॉर्मूला आप नोट कर सकते हैं। Gross national disposable income is equal to GNI plus net transfer from abroad, तो इसमें ट्रांसफर भी इंक्लूड किया जाता है। Net factor income from abroad में जो फ्री की इनकम है उसको इंक्लूड नहीं किया जाता है। Next is which of the following constitute investment in economy. Statement first is production of consumption good. Investment क्या होता है? Production of consumption good. Second is production of capital good. Third is production of services and fourth is buying and selling of shares. Video को पॉज कीजिए, अटेम्प्ट कीजिए। इन्वेस्टमेंट क्या होता है? इन्वेस्टमेंट हम उसी को मानते हैं जब कैपिटल गुड में वो हो, ठीक है। तो investment is always related with the capitals, capital good. Consumption से ये इन्वेस्टमेंट नहीं होता है, ठीक है। तो पहला गलत हो जाएगा। सर्विसेज में भी इसको नहीं माना जाता है। कैपिटल गुड्स में कितना हो रहा है उसके द्वारा फिर हम मान लेते हैं कि मशीन बना रहे हैं और उस मशीन के द्वारा और क्या है फिर मशीन बनाई जाएगी, उससे और प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। Buying and selling of share में क्या हो रहा है? Only the transfer of ownership change होता है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा टू ओनली, ठीक है, B for Bombay. Next is the value of capital goods produced is defined as investment. तो कितना आप वैल्यू प्रोड्यूस किए हैं कैपिटल गुड्स की, उसको हम इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। Production of consumption goods and services is not included in investment. Buying and selling में क्या है हम देख ही चुके हैं कि ये ओनरशिप चेंज करता है। Next is consider the following statement. Imported capital equipment are part of investment in in the Indian economy. Second statement is capital good exported out of India are not part of India's investment. तो अटेम्प्ट कीजिए प्लीज।
Imported capital equipments are part of investment in Indian economy. For example, हम बाहर से कोई मशीन बना, मशीन खरीद के लाते हैं और उसके द्वारा भारत में हम बहुत सारा प्रोडक्शन करते हैं, तो it is a part of India's economy का पार्ट है, ठीक है। Imported capital equipment they are part of investment in Indian economy consider किया जाएगा। Second is capital good exported out of India are not part of India's investment. अब यो हम यहां से ऐसे मशीन बना के भेज दें, मशीन बना के भेज दें जो बाहर कहीं पे यूके में जाके प्रोडक्शन कर रही है, तो वो हमारे इन्वेस्टमेंट का पार्ट थोड़ी माने जाएगी। तो ये भी this is also statement two is correct है। तो capital good exported out of India are not part of India investment का पार्ट नहीं होगी। एंड इसका आंसर हो जाएगा C for Calcutta, both are correct. GDP is goods and services produced within the domestic territory of the country, so imported items are not part of GDP, ठीक है। Investment in Indian economy means that the value of the capital goods that are going to remain in Indian economy, whether it was domestically produced or not, does not mean, ठीक है। This is because whatever the capital equipment are going to remain in the economy will help in India increasing the domestic production in future. So investment in India is equal to the capital good produced in India plus imported capital goods minus exported capital goods, ठीक है। तो investment in India is equal to imported capital goods minus में आप कितना कर रहे हो एक्सपोर्टेड कैपिटल गुड्स, तो नेट कितना है जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट के बराबर होगा। Next is which of the following statement could be true for high saving economy. एक इकोनॉमी है जिसमें सेविंग्स ज्यादा है, तो उसके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट बताना है। हाई इन्वेस्टमेंट, इसमें कौन सा ट्रू होगा? यदि किसी इकोनॉमी में हाई सेविंग है तो हाई इन्वेस्टमेंट होगा, हाई कंजम्पशन होगा, हाई एक्सपोर्ट होगा। Could be true, could be true हो सकता है, ठीक है, could be है, मस्ट बी ट्रू नहीं है, could be, ठीक है। तो सेविंग्स, सेविंग का यूज किया जा सकता है इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है। सेविंग ज्यादा है, हाई सेविंग है तो हाई इन्वेस्टमेंट होगा, हाई इन्वेस्टमेंट होगा तो क्या होगा, हाई आउटपुट होगा, हाई आउटपुट होगा तो क्या है, हाई आउटपुट होगा, ठीक है। तो हाई इनकम होगी, हाई इनकम होगी तो हाई सेविंग होगी, ठीक है। हाई सेविंग है तो सेविंग ज्यादा है और कंजम्पशन क्या है फिर हमारा, सेविंग ज्यादा तो कंजम्पशन क्या है, कम होगा, कंजम्पशन क्या है, कम होगा, ठीक है।
कंजम्पशन कम होगा, ठीक है, और सेविंग के द्वारा इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, इन्वेस्टमेंट के द्वारा आउटपुट बढ़ रहा है, तो आउटपुट बढ़ रहा है, आउटपुट बढ़ रहा है और हमारा जो डोमेस्टिक कंजम्पशन है वो कम है, तो जो बच गया आइटम उसका हम क्या कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो इसके द्वारा क्या है, एक्सपोर्ट क्या है, इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। तो हायर एक्सपोर्ट हो सकते हैं, हाई इन्वेस्टमेंट हो सकता है, हाई सेविंग से कंजम्पशन क्या है, कम होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फिर, 1 and third is correct here, B for Bombay, आप पढ़ सकते हो। Next is which of the following are part of fixed capital formation. Fixed gross capital formation है, यहाँ पे ग्रॉस आएगा, ठीक है, फिक्स्ड ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन का पार्ट है। Which of the following are part of the fixed gross capital formation. तो ग्रॉस कैपिटल, कैपिटल हमने देखा है फॉर्मेशन का पार्ट है, कौन कौन सा, अटेम्प्ट कीजिए please. Machinery and equipment, construction of building and other infrastructure, third is IPR, intellectual property rights. तो ये सारे के सारे क्या है, ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन का पार्ट है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा D for Delhi, all of them are part of the gross capital, gross fixed capital formation. तो ये फॉर्मूला दिया हुआ है ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन का, जो आपको याद होना चाहिए। Gross capital formation is equal to gross fixed capital formation. Gross fixed capital formation include machinery में कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, machinery plus equipment plus building plus cultivated biological resources plus intellectual property. तो ये आपसे पूछा गया था ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन में क्या क्या इंक्लूड होता है। इसमें इंक्लूड होता है ग्रॉस में मशीनरी, इक्विपमेंट, बिल्डिंग और cultivated biological resources and intellectual property, ठीक है। उसके अलावा ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन में gross capital, gross fixed capital, fixed capital plus valuable metal plus change in stock और इन्वेंट्री भी इसका पार्ट होता है। तो कल्टिवेटेड बायोलॉजिकल रिसोर्सेज क्या होते हैं? This is defined as animal resource, animal resources leading to repeated product, tree, GM product हो सकते हैं इसमें, जैसे कि बीटी कॉटन है, ठीक है। इस तरह के जो प्रोडक्ट होते हैं जिसके कारण क्या है, नेचुरल ग्रोथ बढ़ जाती है, इसके कारण यील्ड बढ़ जाती है, तो उनको इसमें इंक्लूड किया जाता है। The term gross fixed capital formation is interchangeably used as a gross investment की तरह हम यूज करते हैं, बिकॉज चेंज इन स्टॉक और इन्वेंट्री वो काफी कम होता है, इसलिए हम उसको नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं फॉर प्रैक्टिकल पर्पज, परंतु ये इंक्लूड करता है। तो ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Gross fixed capital formation is equal to this. Next is despite being a high saving economy, capital formation may not result in significant increase in output due to. Attempt कीजिए प्लीज।
Despite being a high saving economy, savings ज्यादा है, हमने देखी थी क्या है, सेविंग्स ज्यादा है, ठीक है। सेविंग्स ज्यादा होगी तो हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है, इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आउटपुट बढ़ सकता है, ठीक है, ये भी हमने देखा है। Despite being a high saving economy, capital formation may not result in significant increase. तो कैपिटल फॉर्मेशन हो रहा है, that may not may not result in significant increase in output. तो आउटपुट इंक्रीज हो जरूरी नहीं है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट तो आप कर रहे हो, परंतु आपकी जो लेबर है वो खराब है, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, आपकी मशीन खराब है, लेबर खराब है, या फिर बहुत ज्यादा गवर्नमेंट टैक्सेस ले रही है, तो उसके कारण क्या है, आउटपुट इंक्रीज हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है। तो ये सब इंक्लूड किया जाता है। हाई आपका जो कैपिटल आउटपुट रेशियो है वो होगा तब, इसका आंसर डी फॉर दिल्ली है, ठीक है। तो डिस्पाइट देखो D for Delhi high capital output ratio, capital divided by output, capital divided by output, ठीक है, कितना आपने आउटपुट प्रोड्यूस किया, एंड आप कैपिटल बढ़ा रहे हो तो आउटपुट बढ़ना बढ़ेगा क्या, जरूरी नहीं है, ठीक है। हाई कैपिटल आउटपुट रेशियो होगा तब ये, अ, इसको आउटपुट क्या कम होना चाहिए ना, ये डिक्रीज होगा तभी तो क्या है, low capital to output ratio होगा तब आपका जो है आउटपुट इंक्रीज होगा, हाई होगा तब नहीं होगा, ठीक है। एंड वीकर एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी के साथ भी हो सकता है। यदि इसमें मल्टीपल आंसर चूज करने हो तो हम डी और इसमें, अ, ए को चुनेंगे, ठीक है, डी एंड ए को मल्टीपल में हो तो। यदि मोस्ट एक्यूरेट चूज करना है तो हमें डी को चूज करना पड़ेगा। तो ये फिर इसमें बताया हुआ है प्रोडक्टिविटी क्या होती है, productivity is equal to output upon में इनपुट, कितना आप इनपुट ले रहे हो, ठीक है। इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं। चलो, एक एकड़ लैंड है, मान लेते हैं एक, एक एकड़ लैंड है जिसमें पाँच लेबर काम कर रहे हैं, ठीक है, और इससे जो आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा है वो दो टन आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। इफ तो हम क्या कर रहे हैं, एक एकड़ लैंड में आप प्रोड्यूस कर रहे हो दो टन ऑफ फूड ग्रेन, ठीक है, तो उस जो लैंड है उसकी प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, आउटपुट अपॉन में इनपुट, आउटपुट कितना है इसका टू टन है, ठीक है, और इनपुट कितना है, एक लैंड है, एक एकड़ लैंड है, तो इसका जो प्रोडक्टिविटी कितनी हो जाएगी, टू टन पर एकड़, ठीक है। और लेबर की प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, आउटपुट डिवाइडेड बाय इनपुट, ठीक है, तो आउटपुट अपॉन में input in term of labour, तो आउटपुट कितना था दो टन, ठीक है, दो टन आउटपुट आपका, लेबर कितनी है पाँच, ठीक है, तो लेबर की आउटपुट कितनी हो जाएगी, लेबर की प्रोडक्टिविटी कितनी हो जाएगी, दो डिवाइडेड बाय पाँच is point four ton पर लेबर, ठीक है।
और मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या होती है? Marginal productivity of a labour is equal to change in output upon में चेंज इन लेबर के बराबर होती है, ठीक है। मान लेते हैं कि एक लेबर बढ़ाई आपने, you have increase the one labour, तो आउटपुट मान लेते हैं पॉइंट टू टन से इंक्रीज हो गया, तो चेंज इन, तो पॉइंट टू टन से आउटपुट चेंज हुआ और आपने एक लेबर बढ़ाई, तो ये इसके बराबर हो जाएगी ना। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी किसके बराबर हो जाएगी? पॉइंट टू टन पर डिवाइडेड बाय लेबर, ठीक है। In the same way productivity of capital is, capital की प्रोडक्टिविटी हम निकालेंगे तो कैपिटल डिवाइडेड बाय आउटपुट हो जाएगी। प्रोडक्टिविटी ऑफ कैपिटल, कैपिटल की प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी? आउटपुट, सो, उल्टा हो जाएगा ना इसका, output divided by capital, this is the productivity of capital, ठीक है। उसी तरह से जिस तरह से हमने ये निकाला है, तो output divided by input, input हम क्या दे रहे हैं? कैपिटल दे रहे हैं, आउटपुट अपॉन में capital is equal to the output productivity of capital, तो ये आपके पास यहां से आ गई।